नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS, मैं अमित भोबिया। जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा देने वाले अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के प्रावधानों को खत्म किए जाने से बेचैन पाकिस्तान ने सबसे पहले भारत के साथ व्यापारिक संबंध खत्म कर दिए हैं। शायद पाकिस्तान को लगा होगा कि इसके फैसले से भारत की अर्थव्यवस्था खत्म हो जाएगी। भारत पर तो इसका कोई असर नहीं पड़ा, लेकिन पाकिस्तान में खाने के लाले पड़ गए हैं। लोग सड़कों पर उतर गए हैं और खाने के सामान में कमी आ गई है। भारत और पाकिस्तान में जो व्यापार होता था उसमें भारत की ओर से निर्यात ज़्यादा होता था, मतलब पाकिस्तान में ज़्यादा सामान भारत भेजता था और आयात कम होता था, यानी वहां से कम सामान भारत मंगवाता था। जब से पाकिस्तान ने व्यापार बंद किया है तब से पाकिस्तान में टमाटर, प्याज, हरी सब्जियों की कमी आ गई है। पाकिस्तान की जनता में imran khan की सरकार को लेकर गुस्सा है। बड़ी संख्या में लोगों का कहना है कि भारत से आयात बंद होने के कारण इस बार Eid भी फीकी रहेगी। वहीं कुछ लोगों के मन में तो ये सवाल है कि न प्याज है न सब्जियां हैं, हम खाएंगे क्या। पाकिस्तान के लोग imran khan से पूछ रहे हैं कि ना सब्जी ना रोटी, हमें क्या घास खिलाओगे। पाकिस्तान की जनता गुस्से में है और सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है। पहले भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो सौ प्रतिशत ड्यूटी बढ़ाकर पाकिस्तान को कंगाली की ओर धकेल दिया था। अब पाकिस्तान ने भारत के साथ व्यापारिक रिश्ते तोड़कर रही सही कसर भी निकाल ली है। अब हाथ में कटोरा लेकर वो फिर से दुनिया के आगे भीख मांगने जाएगा। इस महीने की शुरुआत में पाकिस्तान सरकार ने पाँच रुपये पंद्रह पैसे प्रति लीटर डीजल, पाँच रुपये पैंसठ पैसे प्रति लीटर केरोसिन, पाँच रुपये अड़तीस पैसे प्रति लीटर महंगा किया था। पाकिस्तान में पेट्रोल एक सौ अठारह रुपये प्रति लीटर और डीजल एक सौ अड़तीस रुपये प्रति लीटर पहुंच गया है। अब भारत से रिश्ता तोड़ने के बाद वहां के तेल की कीमतें और भी ज़्यादा हो गई हैं। भारत पाकिस्तान को निर्यात अस्सी फीसदी करता था, जबकि आयात बीस फीसदी, यानी भारत पाकिस्तान को बेचता ज़्यादा था, उससे खरीदता कम था। व्यापारिक रिश्ते टूटने की स्थिति में पाकिस्तान को सारा सामान दूसरे देशों से मंगाना होगा, जो उससे ज़्यादा महंगा पड़ेगा। पहले जो सामान भारत से मंगाया जाता था वो सीमावर्ती क्षेत्र होने के कारण पाकिस्तान को वो सामान सस्ता पड़ता था, ट्रांसपोर्ट का खर्चा बचता था। अब देखना यह होगा कि पाकिस्तान कैसे स्थिति से उभर पाता है और पाकिस्तान में ऐसे हालात पर आपके दिमाग में क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए VK NEWS.